हम animator app का इंटरफेस समझकर एक सरल एनिमेशन बनाते हैं। सबसे पहले animator app में जाने के बाद आप ये प्लस का चिन्ह दबाइए और एक ब्लैंक नई प्रेजेंटेशन खोलिए। इस स्क्रीन में यहाँ बाईं तरफ ये हमारा कलर सिलेक्शन टूल है। इसमें कई सारे अंदर रंग हैं और हम जिस भी रंग से रंगना चाहें वो हम यहाँ चुन सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ब्रश सिलेक्शन है और animator app में कई किस्म के ब्रश हैं। हम पहले स्ट्रोक देखते हैं तो ये अलग-अलग ब्रश टाइप्स हैं यहाँ पे जो अलग-अलग स्ट्रोक्स पे ड्रॉ करेंगे और हम इनका साइज़, अपने ब्रश का साइज़ मोटा या कम कर सकते हैं और वो कितने पारदर्शी, हमारा ब्रश कितना पारदर्शी है, कितना उसकी ओपेसिटी कितनी है, ये भी हम सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसमें ब्रश में हमारे को पैटर्न भी बना सकते हैं हम, तो स्क्वायर्स हैं या सर्कल्स हैं या रेक्टेंगल, स्टार, इस किस्म के यहाँ पे अलग-अलग पैटर्न्स बने हुए हैं और हम एनिमेशन में ये पैटर्न्स को भी ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ ये तीसरा बटन जो है ये हमारा इरेज़र है और इरेज़र में भी हमारे पास स्ट्रोक और पैटर्न दोनों हैं कि हम किस किस्म से जो चीज़ हमने बनाई है उसको हम कैसे मिटाएं। तो उसका हम फिर से साइज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं, स्ट्रोक सिलेक्ट कर सकते हैं और स्ट्रोक कितना पारदर्शी है ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं। या हम इरेज़र में भी अलग-अलग किस्म के पैटर्न हैं, तो मान लीजिए कोई आ, हम पहले एक बैकग्राउंड कलर अगर बना लें तो उसके ऊपर हमारे को पैटर्न डालने हैं तो हम वो पैटर्न यहाँ से ड्रॉ कर सकते हैं। अगला बटन हमारा है अलग किस्म के सिंबल्स या चिन्ह ड्रॉ करने के लिए। पहले यही चिन्ह हमने देखे थे जो इरेज़र के तौर पे थे, यहाँ ये ड्रॉ करने के लिए हैं। तो हम इनको ड्रॉ करके इनकी पोजीशन बदल सकते हैं, इनका साइज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं, इनका रंग भी जो है वो बदल सकते हैं। तो हम यहाँ जाके अगर पैटर्न देखें, ये जो है ये हमारा फिल का टूल है और फिल का मतलब है कि हम अपना ये जो फ्रेम है इसको किस रंग से फिल करना चाहें। तो अगर हम अपना कलर बदलते हैं और नया कलर सिलेक्ट करते हैं और फिर ये फिल टूल को सिलेक्ट करके अगर हम कहीं भी दबाएंगे तो वो हमारा बैकग्राउंड कलर जो है इस तरीके से हम फिल टूल का इस्तेमाल करके बदल सकते हैं। यहाँ ऊपर ये हमारा लास्ट स्टेप अंडू टूल है।
कि जो भी हमने एक स्टेप पहले किया था, अगर हम उसको हटाना चाहें तो हम इसको बार बार दबा के चार पांच स्टेप जो हैं पीछे अपने बदल सकते हैं। और इसके बगल में हमारा रीडू टूल है कि जो हमने लास्ट स्टेप जो किया, जो हमने हटा मिटाया, उसको हम दोबारा कर सक बना सकते हैं। तो ये चीज़ें ध्यान में रखते हुए चलिए एक सरल सी एनिमेशन बनाते हैं एक बाउंसिंग बॉल की। हमने रंग सिलेक्ट किया, उसके बाद हमने ब्रश का सिलेक्शन किया और ब्रश में हमने नॉर्मल पेन और पेन का साइज़ देखा, पारदर्शी ये कितना है, इसको पूरा ही हंड्रेड परसेंट रखा। अब हम अपने पहले फ्रेम पर, ये जो हमारा पहला फ्रेम है, हम इस फ्रेम पे बॉल बना रहे हैं और हम मान लिया जाए कि बॉल दिखाना चाहते हैं कि यहाँ से आई थी और यहाँ आई और उछली और फिर चली गई। इस किस्म का हम बॉल का पाथ बनाना चाहते हैं। तो हम ये लाइन हटा देते हैं और हमने पहले फ्रेम पे बॉल मान लिया जाए यहाँ बनाई, फिर हमने नीचे प्लस का चिन्ह दबा के एक नया फ्रेम ऐड किया। नए फ्रेम का मतलब है कि हमारी एनिमेशन में अगले क्षण में क्या हुआ, और हमारे को अभी ये जो हल्का दिख रहा है ये पिछले फ्रेम में हमने कहाँ बॉल बनाई थी ये दिखा रहा है, ताकि हम इस फ्रेम में बॉल बनाने में हमें सहूलियत हो, हमें पीछे का दिखे। जैसे ये ऐसा मान लीजिए कि ट्रेसिंग शीट हमने लगाई है, इसको अनियन स्किनिंग कहते हैं और अनियन स्किनिंग ऑन इस ऊपर वाले बटन से होती है। इसको दबाओ तो पीछे का नहीं दिखेगा और इससे पिछला वाला फ्रेम भी दिखता है। तो हमने कहा कि मान लिया जाए कि अगले क्षण हमारी बॉल थोड़ी सी नीचे गिर गई, फिर हमने फिर से प्लस का बटन दबाया और हमने कहा उसके बाद बॉल और नीचे आ गई, फिर हमने कहा कि बॉल नीचे टप्पा खाई, फिर नया फ्रेम ऐड किया और कहा कि बॉल उछली और थोड़ी आगे चली गई, नया फ्रेम ऐड किया और बॉल यहाँ पहुँची और नया फ्रेम ऐड किया, उसमें बॉल यहाँ पहुँची और अगले फ्रेम में बॉल गायब हो गई। अब हम अपनी एनिमेशन अगर देख रहे हैं तो हमारे को नीचे हमारे को अलग-अलग फ्रेम नज़र आ रहे हैं जिसमें हमारी बॉल की बदलती स्थिति हमें नज़र आ रही है। अब अगर हम इसको यहाँ पे प्ले का बटन दबाते हैं तो ये हमारी बाउंसिंग बॉल की एनिमेशन तैयार हो गई है।